सो हे गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई एक बार फिर से देवरानी जेठानी की जो कंट्रोवर्सी है फिर से स्टार्ट हो चुकी है। देखिए कुछ दिन पहले जो है सब कुछ ठीक हो गया था और बहुत अच्छा लगा था ब्लॉग में देख के कि निक्कू जो है ऊपर गई है, सारी चीज़ें ठीक हैं और कामनी नीचे आई है छोड़ने। उस चीज़ को देख के कहीं ना कहीं लोगों ने ये कहा था चलो शुक्र है ये कंट्रोवर्सी जो है रुक गई है। और भाई कंट्रोवर्सी नहीं होनी चाहिए क्योंकि लोग देख के पक चुके हैं। डेली का देवरानी जेठानी का किस घर में लड़ाई नहीं होती, हर किसी घर में रहता है, ठीक है। ये नहीं कि सिर्फ ये लोग तो सिर्फ वाईटी पे हैं तो वाईटी पे दिखा रहे हैं, लेकिन अगर सोशल मीडिया पे कोई चीज़ आप बेच रहे हो ना तो पूरा राइट बनता है हर किसी को जो है अपना ओपिनियन देने का, कमेंट करने का, सब, चाहे उसमें कोई छोटा ब्लॉगर हो चाहे फिर मिलियन वाला ब्लॉगर हो। अब बात यह है कि अलका ने एक कमेंट किया था निकू के चैनल पे जाके और कहीं ना कहीं उसको लगा था अलका को कि भाई कामनी जो है हमेशा से कंट्रोवर्सी करती है, कामनी जो है भड़काऊ टाइटल डालती है, थंबनेल ऐसा डालती है, कंट्रोवर्सी करना चाहती है, वो अच्छी नहीं है, ये है वो है, बहुत सारी चीज़ें। हालांकि अगर उस दिन अलका ये वाली वीडियो बना देती जो आज बनाई है तो शायद इतना बवाल होता ही नहीं, क्योंकि उन्होंने कमेंट किया था। इवन बहुत सारे लोगों ने जाके उन्हें सुनाया भी, क्योंकि नहीं पता था कि ऑफ कैमरा जो है क्या चल रहा है अलका और कामनी के बीच में। ऑन कैमरा अगर आप इतना प्यार और पपिया ले रहे हो एक दूसरे की, कहीं घूमने जा रहे हो, हाथों में हाथ, उनसे अच्छी कोई है ही नहीं, आपसे अच्छा कोई नहीं, तो जो आप दिखाओगे वही तो लोग देखेंगे। जब इन्होंने कमेंट किया था ना तब लोगों ने को लगा कि यार ये सब क्या चल रहा है, अभी तक तो कल तक तो सब लोग ये घूमने गए थे, इतना सब कुछ अच्छा हो रहा था, इवन आते टाइम ये इमोशनल भी हो गए थे, सब कुछ था, तो ये अचानक से क्या हो गया, कामनी के लिए ऐसा कमेंट क्यों कर डाला। अब अगर किसी को पता ही नहीं है भाई ऑफ कैमरा क्या है तो वो वैसे ही कमेंट करेंगे कि भाई तू दोगली है, पहले तू उधर थी, ये थी वो थी। और सबसे बड़ी बात अगर मैं एक चीज़ बताऊं, आपने हस्बैंड वाइफ का रिश्ता देखा होगा, जब उनकी लड़ाई होती है ना, अगर उन दोनों के रिश्ते के बीच में अगर कोई तीसरा इंसान आ जाता है तो एक्चुअली बुरा कौन बनता है, वो तीसरा इंसान। हस्बैंड वाइफ तो फिर एक हो जाएंगे। सेम ऐसा ही किसी की फैमिली के मैटर का होता है। अगर उसमें कहीं उनका कोई रिश्तेदार या कोई फ्रेंड अगर जाके समझाने की कोशिश करता है, किसी एक की साइड ले लेता है पहले, फिर उसके बाद बोलते हैं नहीं ये ठीक नहीं है, ये ठीक है, कुछ भी है, तो वहाँ पे क्या है कि वो इंसान ही बुरा बनेगा। कुछ ऐसा ही जो है अलका के साथ हुआ। अलका ने बहुत सारी चीज़ें बताई, रिवील करी, और जहाँ उसने ये भी बताया कि जो निकू की तबीयत खराब हुई थी कामनी को सब पता था, क्योंकि अलका खुद उन्हें बताती थी उनके घर की बातें। लोगों के सवाल भी आ रहे थे ना कि क्या कामनी आपको पता था कि निकू प्रेग्नेंट थी, तो कामनी ने इस चीज़ पे कोई जवाब भी नहीं दिया था, बस वो चुपचाप से आई थी, आके जो घर में काम करना था, जो सेवा पानी करनी थी, जो निक्कू की भी सेवा करी, ऐसा नहीं कि निक्कू की सेवा नहीं करी, उसकी भी करना, सब कुछ करना, वो उसने अपना फ़र्ज पूरा निभाया था, वहाँ पे कोई कमी नहीं दिखी थी किसी को भी। अलका का ये कहना है कि कामनी अच्छी नहीं है, कामनी ऐसी है, कामनी जो है ऑन कैमरा बहुत गलत चीज़ें दिखाती है जबकि ऑफ कैमरा बहुत अलग होता है। वो सिंपैथी लेती है अपने सब्सक्राइबर्स की, इवन कभी अपने सब्सक्राइबर्स को समझाती नहीं है। सास के लिए अगर गंदे कमेंट किए जाते हैं तब भी सब्सक्राइबर को नहीं समझाती। लेकिन कामनी ने अभी जब मैंने एक दो दिन पहले उनकी वीडियो देखी थी, उन्होंने कमेंट पिन किया हुआ था खुद लिख के कि प्लीज़ मेरी सासू माँ को कोई भी गलत ना बोले। भी बात ये है ना कि भाई ताली कभी एक हाथ से नहीं बजती, ताली दोनों हाथों से बजती है। और अब ये जो कंट्रोवर्सी है ना, ये कंट्रोवर्सी को कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि अब अलका ने जो वीडियो बनाई है, अलका को कहीं ना कहीं बहुत चीज़ें हर्ट हुई होंगी तभी उसने वो वीडियो बनाई। और कहीं ना कहीं फेवर जो है इसमें निक्कू का किया गया कि निक्कू ठीक है, मैं पहले निक्कू को ही जानती थी, कामनी को तो मैं निक्कू के नाम से जानने लगी हूँ और कामनी को क्रेडिट देना चाहिए। तो हाँ, मैं भी कहती हूँ कि कामनी को एक बार क्रेडिट देना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ कामनी के साथ नहीं है, बहुत सारे ब्लॉगर्स के साथ है। अगर घर में एक इंसान अगर ब्लॉगर बन जाता है और वो, वो पॉपुलर हो जाता है और उसके बाद अगर उसके घर में बहुत सारे चैनल बनते हैं, तो कहीं ना कहीं जो सबसे मेन जो ब्लॉगर होता है उनके घर में जो पॉपुलर होता है, उसके सब्सक्राइबर्स ही उनके पास जाते हैं उनके फैमिली मेम्बर्स को देखने। लेकिन हाँ, यहाँ पे ये कहना भी गलत नहीं है कि भाई सबकी अपनी अपनी मेहनत है। अगर आप मेहनत नहीं करोगे तो सब्सक्राइबर कब तक आपको देखते रहेंगे, बिल्कुल नहीं देखेंगे, आपको छोड़ के चले जाएंगे। तो हर चीज़ में मेहनत भी लगती है। अलका की वीडियो के बाद क्या होता है, कंट्रोवर्सी कैसे स्टार्ट होगी। अलका ने जो वीडियो बनाई वहां पे निक्कू को लगा कि भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरे साथ हमेशा से गलत होता आया है, क्योंकि अलका ने वीडियो बनाई है। उन्होंने उसके बाद एक कम्युनिटी लगाई, कम्युनिटी में लिखा, कहते हैं ना ऊपर वाले के घर में देर है अंधेर नहीं, और आज सच आप सबके सामने है, मुझे कितना गिराया गया, कितना बदनाम किया गया, लेकिन ऊपर वाले को सच्चाई पता थी। सब देख लो, आज सच आप सबके सामने आ गया ना। इसलिए कहते हैं गेम नहीं खेलना चाहिए किसी को बदनाम करने के लिए, क्योंकि वही गेम उल्टा पड़ जाता है एक दिन। तो निक्कू का कहीं ना कहीं ये टारगेट करना है कामनी को कि भाई कामनी ने जो है उनके साथ गेम खेली, उनको बहुत ज़्यादा बदनाम किया, और जो कि आज अलका ने सब जो है रिवील कर दिया। के कम्युनिटी पे किसी का कमेंट आता है कि निक्की दी प्लीज़ ये कम्युनिटी डिलीट कर दो, कि इसके लिए भी आपके ऊपर इल्ज़ाम लगा देंगे कि आप पोक कर रही हैं, प्लीज़ नेगेटिविटी मत लाओ दी, उनका उनको देखने दो, आप मस्त मगन रहो। तो निक्कू ने उन्हें रिप्लाई किया है कि डियर, यहाँ मैंने किसी और की तो बात की ही नहीं, ये तो मैंने अपनी बात रखी है, लेकिन मेरी हर बात को कोई थर्ड बंदा अपने ऊपर क्यों ले लेता है। हो सकता है ना कि ये किसी और के लिए भी हो, लेकिन नहीं, निक्की की हर बात को पकड़ के बस एक न्यू कंट्रोवर्सी करना है, क्योंकि कुछ मिल ही नहीं रहा, सब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा है, तो कुछ तो खराब दिखाना ही है ना निक्की को। तो निक्की ने ये बोला कि भाई मैंने ये चीज़ें कामनी को नहीं बोली, लेकिन निक्कू ने किसके लिए बोली है, थर्ड बंदा वहाँ पे कौन है और किसने निक्कू को बदनाम किया है, किसने निक्कू के लिए अफवाहें फैलाई हैं, वो इंसान कौन है। क्योंकि देखिए जो जेन्युइन सब्सक्राइबर्स हैं ना, वो भी नहीं चाहते कि भाई ये कंट्रोवर्सी हो, दोबारा से यही झमेले हों, एक घंटे की वीडियो आए, दो घंटे की वीडियो आई, तो वो लोग भी कहीं ना कहीं इनको शांत कराना चाहते हैं, चाहे वो देवरानी हो चाहे वो जेठानी हो, जा जाके सबके सब्सक्राइबर समझाते हैं उन्हें कि प्लीज़ कंट्रोवर्सी मत करना, अब ऐसा मत करना, प्लीज़ वैसा मत करना, लेकिन ये लोग नहीं समझते। हमेशा इनका जो टाइटल थंबनेल रहता है वो दोनों का ही नेगेटिव रहता है। मैं ये नहीं कह रही कि सिर्फ निक्कू का ही गलत रहता है या कामिनी का गलत रहता है, दोनों का ही नेगेटिव रहता है। कि निक्की ने कम्युनिटी डाली, उसके बाद कम्युनिटी आ जाती है कामिनी की, ठीक है। एक घंटे बाद कामिनी कम्युनिटी डालती हैं। कामिनी ने अपनी कम्युनिटी में लिखा, वाईटी पर चक्रव्यूह रचा गया है और ये सोच कर सब खुश हो रहे हैं कि अंदर अभिमन्यु फंसा है, पर मैं बता दूं किसी को पता भी नहीं चला कि अभिमन्यु नहीं अर्जुन है जो सारे चक्रव्यूह को तोड़ने में सक्षम है, क्योंकि उनका रथ स्वयं भगवान कृष्ण चला रहे हैं। मेरा दिल अब हल्का होने लगा है। लोगों ने अपनी सच्चाई का नारा लगाकर सच सामने लाने का रास्ता दिखा दिया। क्यों अब किसी भी रिश्ते का लिहाज नहीं है? क्यों एक रिश्ता है जिसने मुझे रोका हुआ था, अब वो भी नहीं कर सकती, क्योंकि उस रिश्ते ने मुझे ही गलत साबित करने का बेड़ा उठा रखा है। सब अब रोते रहो, दुहाई देते रहो। इस कम्युनिटी के बाद इनके भी जो सब्सक्राइबर हैं, जो जिनको बोलते हैं ना अच्छे सब्सक्राइबर हैं, जो एक अच्छी सलाह देते हैं, ऐसा नहीं कि वो हाँ वो चाहते हैं कि भाई लड़े भिड़े हमें मजा आए मसाला मिले, नहीं, जो कहते हैं कि अच्छे सब्सक्राइबर है जो अच्छे से इनके साथ टच हैं, उन्होंने भी कमेंट किया जाके, आप क्यों कंट्रोवर्सी करने पे लगे हो, घर की बात घर पर रहे तो ही बेहतर है, ये सोशल मीडिया पे क्या लगा रखा है। तो कामिनी ने रिप्लाई किया है, अगर घर की बात घर पर रखनी होती तो कोई अपनी झूठी सच्चाई की कम्युनिटी नहीं डालता। मैं तो इतने दिनों से चुप ही थी, पर अब सब चाहते हैं कि मैं बोलूं, तो भैया मैं क्या कर सकती हूँ, कब तक बर्दाश्त करूंगी। और इतनी ही सच्चाई वाले लोग थे तो ऑन कैमरा मुझे इतने प्यार से क्यों इनवाइट किया गया था? मैं बताती हूँ, मुझे यूज़ करने के लिए, और जब नहीं कर पाए हर बार की तरह तो न्यू गेम खेल गए। वाह भाई वाह, और मैं घर में सोल्व करूं? तो कामिनी भी यही कह रही है कि भाई आप मुझे बोल रहे हो मैं घर में सोल्व करूं, दूसरा इंसान जो है कम्युनिटी पे कम्युनिटी लगा रहा है, एक जो है वीडियो बना रही है और आप मुझे ये सलाह दे रहे हो कि मैं घर में बैठ के सोल्व करूं। ऐसे होती है कंट्रोवर्सी की शुरुआत कि पहले जो है कभी एक पोस्ट डाली, ठीक है, उसके बाद वहां पे सब्सक्राइबर्स गए कमेंट करने गंदे, उसके बाद अलका को गुस्सा आया, अलका ने एक दो वीडियो बनाई, सब्सक्राइबर्स को गलत बोला, इवन जो उनकी ओनर है उनके लिए बोला कि ऐसे सब्सक्राइबर पाल रखे हैं। फिर उसके बाद कामिनी की वीडियो आती है, कामिनी अपने सब्सक्राइबर्स के लिए स्टैंड लेती है। दोबारा से अलका को गुस्सा आता है कि सब्सक्राइबर्स को डांटने की जगह उन्होंने जो है उनका स्टैंड लिया है। अलका फिर वीडियो बनाती है, अलका की वीडियो के बाद निक्कू की कम्युनिटी आती है, निक्कू की कम्युनिटी के बाद फिर कामिनी की कम्युनिटी आती है। तो ऐसे जो है इस कंट्रोवर्सी की अब स्टार्टिंग हुई। आप लोग क्या कहते हो कि कौन सही है भाई कौन गलत है? क्योंकि देखिए यहाँ पे कोई जज नहीं है और हम तो ऑफ कैमरा देख भी नहीं आए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। सिर्फ और सिर्फ जो ऑन कैमरा दिखाया जाता है ना उसके बिहाफ पे सब लोग कमेंट करते हैं। सभी आप लोगों की राय हो कमेंट के जरिए जरूर लिखें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।